पिछले वीडियो में जैसे हमने इंटरव्यू की बात की, उसी की ही तरह जो है डॉक्यूमेंटेशन का पोर्शन भी जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है ausbildung को लैंड करने के लिए। आज के वीडियो में हम वही सारी बात करेंगे कि कैसे डॉक्यूमेंट को प्रिपेयर करना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगते हैं और वही प्रोसीजर क्या है। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखिए, अगर पता ना चले तो इसको बार बार देखिए, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि मुझे मोटिवेशन मिलता रहे ऐसे वीडियो बनाने। हेलो एवरीवन, मेरा नाम डॉक्टर Swapnil है और Elite Ideas by Swapnil में आप सबका स्वागत है। ये जो डॉक्यूमेंटेशन की जो हम बात करेंगे लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट की, वो कई बार जो है वो ब्रांचेस और एम्प्लॉयर के हिसाब से बदलता है। कुछ एम्प्लॉयर जो है वो कुछ एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट मांग सकते हैं, बट मैं जो है वो इन जनरल जो यहाँ पे चल रहा है एम्प्लॉयर्स एक्सपेक्ट करते हैं वो डॉक्यूमेंट के बारे में बात करूंगा। एक्स्ट्रा एडिशनल डॉक्यूमेंट अगर एम्प्लॉयर आपसे बाद में मांगता है तो आपको वो ज़रूर सबमिट करना पड़ता है। तो चलिए बात करते हैं कॉमन documents की। सबसे पहला डॉक्यूमेंट जो लगता है आपको वो है पासपोर्ट। अभी पासपोर्ट का क्या है कि ओरिजिनल पासपोर्ट तो जो है वो आप कभी भी अपनी कंट्री के बाहर नहीं भेज सकते। उसके अंदर आपको क्या करना है तो पासपोर्ट का फ्रंट और बैक पेज का एक बार कलर प्रिंट आउट निकलवाना है और फिर जो है आपकी, आपके नज़दीक की जो जर्मन एम्बेसी है, ठीक है, वहाँ पे जाके उसको एपोस्टेला करवाना पड़ता है। आप वहाँ पे अपॉइंटमेंट ले लीजिए और वहाँ पे जाइए अपने ओरिजिनल पासपोर्ट और ये प्रिंट आउट को लेके, वो लोग वेरीफाई करके उसको एपोस्टेला करके भेज देंगे। तो उसको जो है वो एक लीगलाइज कॉपी माना जाता है और उसको एम्प्लॉयर एक्सेप्ट कर लेते हैं, क्योंकि जैसे मैंने कहा पासपोर्ट को आप बाहर नहीं भेज सकते। अगर जर्मन एम्बेसी आपके घर से दूर है, ठीक है, तो कई एजेंसीज भी होती है, ठीक है, जो आपको ये एम्बेसी से करवा के दे सकती है, तो उनकी हेल्प भी आप ले सकते हो और वहां से आप अपना जो है वो एपोस्टेला का प्रोसेस करवा सकते हो। दूसरा डॉक्यूमेंट जो है वो है आपका ट्वेल्थ का मार्कशीट। मार्कशीट का इंपॉर्टेंस ये होता है कि वो लोग देखना चाहते हैं कि आपने कौन कौन से सब्जेक्ट किए हैं और आपके कौन से सब्जेक्ट में कितने मार्क्स आए हैं। वो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है। उसके बाद आपको ट्वेल्थ का पासिंग सर्टिफिकेट भी चाहिए, जिससे उनको पता चलता है कि आपने कब पास किया हुआ है और कितनी ट्रायल में पास किया हुआ है। फिर फोर्थ डॉक्यूमेंट जो है आपका वो है school leaving certificate. School leaving certificate भी इसलिए इंपॉर्टेंट होता है ताकि वो जो है आपका नाम और आपका पासपोर्ट का जो नाम है, ठीक है, उसको आप जो है एम्प्लॉयर्स मैच कर पाए और लीगलाइज कर पाए कि हाँ भाई यही बंदा है जिसने यहाँ पे ये स्कूल में पढ़ाई की थी। उसके बाद जो है आपका डॉक्यूमेंट लगता है वो है आपका डिग्री सर्टिफिकेट। अगर आपने कोई डिप्लोमा किया हुआ है और कुछ छोटा सा बैचलर किया हुआ है या तो फिर कोई कोर्स किया हुआ है, ठीक है, तो उसका आप सर्टिफिकेट ज़रूर लगाइए। जो टेक्निकल ब्रांचेस होती है उसके अंदर ये बहुत ही काम आता है, जैसे कि मैकेट्रॉनिक्स हो गया या तो फिर आईटी हो गया या नर्सिंग हो गया। अगर आपने उसमें कोई कोर्स किया हुआ है या तो फिर कोई बैचलर किया हुआ है तो आपको जो है वो पोजीशन मिलने का चांस बढ़ जाता है। अभी इसमें अगर आपने आईटी इंजीनियरिंग या तो फिर मैकेनिकल इंजीनियरिंग या ऐसा कोई इंजीनियरिंग वाला बैचलर किया है, उसके लिए फिर आप ओवर क्वालिफाइड हो जाते हो, वो आपके फेवर में नहीं बल्कि आपके नुकसान में जाएगा अगर आपने वो सर्टिफिकेट लगाया तो। पर वो चीज़ भी जो है आपको छुपानी नहीं है, ठीक है। तो मैं जो इंजीनियर ग्रेजुएट है उनको आ, ये पाथवे जो है ausbildung का सजेस्ट नहीं करूंगा क्योंकि वो लोग इस चीज़ के लिए ओवर क्वालिफाइड माने जाते हैं और उनको पोजीशन फील एम्प्लॉयर जो है वो देना अवॉइड करते हैं। उसके बाद जो डॉक्यूमेंट लगता है वो है वर्क एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट। अभी वर्क एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी मैंने जैसे कहा कि अगर आप सेम ही ब्रांच में अगर ausbildung करना चाहते हो और उसमें अगर आ, मिलने के चांसेस है, ठीक है, तो उसके अंदर अगर आपका वर्क सर्टिफिकेट अगर आपने बनवाया है तो वो आपको काम आ सकता है। जैसे कि मैंने ये बात की कि ये टेक्निकल ब्रांचेस हो गई कि जो मिकेट्रॉनिक्स आईटी वाली, ठीक है, तो उसमें अगर आपका वर्क एक्सपीरियंस है तो वो उसको ज़रूर करवाइए। वर्क वो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट कैसे बनवाना है तो जो कंपनी में आप काम कर रहे हो, ठीक है, वहाँ से आपको एक परफेक्टली प्रिंटेड लेटर करवाना है, ठीक है। उसका लेटर हेड जो है वो आपका कंपनी का नाम और प्रॉपर एड्रेस और उनका रजिस्ट्रेशन नंबर और वो सारी चीज़ें उसमें इंक्लूड होनी चाहिए, ठीक है। और अंदर जो मैटर जो है उसमें वो लिखना है कि आपने ये ये से ये साल दौरान जो है यहाँ पे आपका वर्क एक्सपीरियंस है। फिर बिलो जो है आपको स्टैम्प और सिग्नेचर करवानी होती है कंपनी के सीईओ के पास। ऐसा ऑफिशियल लेटर आपको चाहिए वर्क सर्टिफिकेट का, ऐसा नहीं कि कोई पेज पे लिख के दे दिया और वो चल जाएगा। तो एक official work certificate experience certificate बनवाइए, ठीक है। अगर आपकी प्रोफाइल जो है वो आपको वही में ausbildung करना है तो वो आपको बहुत ही काम आ सकती है पोजीशन लाने के लिए। अगर आपके पास नहीं भी है, ठीक है, तो भी इश्यू नहीं है, पर अगर है तो उसको भूलिए मत। फिर जो इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट लगेगा वो है आपका सीवी। सीवी जो है आ, उसके लिए यूरोप के अंदर एक फॉर्मेट है जिसको Europass Format बोलते हैं। वो डॉक्यूमेंट का आ, जो फॉर्मेट जो है, ठीक है, उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, ठीक है, आप वो फॉर्मेट देख लीजिए, ठीक है। वो फॉर्मेट में ही आपको सीवी बनाना है, german language में बनाना है आपको सीवी, ठीक है। अगर आपको खुद थोड़े डाउट्स है जर्मन में सीवी बनाने के लिए तो आपके लैंग्वेज टीचर की आप हेल्प ले सकते हैं, ठीक है। और ये सीवी जो है वो उसी फॉर्मेट में आपको प्रॉपरली बनाना है तो उसको ही ये लोग यहाँ पे एक्सेप्ट करते हैं। उसके बाद जो डॉक्यूमेंट आता है वो है मोटिवेशन लेटर। अभी मोटिवेशन लेटर का कंस्ट्रक्शन ऐसा होना चाहिए कि वो कोई बड़ा ऐसे ना हो, ठीक है, क्योंकि इतनी सारी पढ़ने की लोगों के पास टाइम नहीं होता, और बहुत ही छोटा सा भी नहीं होना चाहिए ताकि उनको ऐसा ना लगे कि कुछ है ही नहीं, ठीक है। तो जनरली जो है एक आध पेज का बड़ा ए फोर पेज जितना मोटिवेशन लेटर होना चाहिए और उसको आप जो है वो पैराग्राफ फॉर्म में डिवाइड कर सकते हो, ठीक है। पहले पैराग्राफ में जैसे आपने अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन डाल दी कि मैं ये हूँ, मैंने यहाँ यहाँ से पढ़ाई की है, उसके बाद मैं अभी ये कर रहा हूँ, वॉट एवर, ठीक है। उसके बाद जो है सेकंड पैराग्राफ में आपका मोटिवेशन क्या है Germany आने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे भी जो है आपको ध्यान रखना है कि आप अपनी कंट्री के बारे में बहुत कुछ बुरी चीज़ें ना लिखें और बहुत सारा बहुत सारी अच्छी चीज़ें Germany के Germany के बारे में भी ना लिखें, ऐसा ना लगे कि ये सारी चीज़ें फेक है, ठीक है। तो प्रॉपरली इसको मोटिवेशन लेटर बनाइए और तीसरे पैराग्राफ में जो है वो आप अपने बारे में लिखिए कि आप क्यों इसमें ausbildung करना चाहते हैं ये ब्रांच में, आपकी पर्सनल क्वालिटी क्या है, जैसे कि आप हार्ड वर्किंग है, रेगुलर है, ये वो वो सारी चीज़ें जो है वो अपने बारे में कुछ लिखना है, ठीक है। तो इस तरह से जो है तो आप अपना मोटिवेशन लेटर कंस्ट्रक्ट कीजिए, फिर उसको भी जो है वो जर्मन में बनाना है, ठीक है, इंग्लिश में कोई पढ़ेगा नहीं, और जर्मन में खुद बनाने की ट्राई कीजिए, नहीं आता हो तो ठीक है, कुछ प्रॉब्लम हो तो एक बार अपने टीचर से भी ज़रूर चेक करवाइए, क्योंकि करेक्ट जर्मन लिखना भी बहुत ज़रूरी है। लास्ट जो डॉक्यूमेंट जो है आपका लगता है वो है language certificate. Again language certificate branch के ऊपर डिपेंड करता है, कुछ ब्रांच में बी वन चाहिए, कुछ ब्रांच में बी टू चाहिए। जो टेक्निकल ब्रांचेस होती है उसमें बी टू की रिक्वायरमेंट ये लोग रखते हैं। जो ईजी वाले ausbildung है जैसे कि कुक हो गया, बेकर हो गया, बुचर हो गया, ये सारे जो ausbildung होते हैं, गैस्ट्रोनॉमी हो गया, तो वहाँ पे जो है वो बी वन से भी काम चला लेते हैं। पर जो टेक्निकल ब्रांचेस होती है उसमें वो बी टू एक्सपेक्ट करते हैं और उसमें बी टू होना भी चाहिए, क्योंकि उसकी जो पढ़ाई जो आती है वो जर्मन में काफ़ी मुश्किल होती है। अगर आप सिर्फ बी वन करके आप भी जाते हो, ठीक है, तो फिर यहाँ पे आप जो है वो कैचअप नहीं कर पाते थियरी को, और फिर एग्जाम में फेल हो जाते हो, तो फिर ausbildung जो है आपका कंप्लीट नहीं होता, ठीक है। तो उसमें शॉर्टकट मारने की ट्राई मत कीजिए, उसको बी टू तक कंप्लीट कीजिए और फिर यहाँ पे आइए तो आगे जाके आपको ही फायदा होगा। ये जनरल लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट है, जैसे मैंने कहा कि इसके ऊपर भी जो है एम्प्लॉयर कोई एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट आपसे मांग सकता है। अगर वो आपसे कोई डॉक्यूमेंट एक्स्ट्रा मांगे तो वो आप जरूर सबमिट कीजिए, उसके बाद जो है आपकी प्रोसेस आगे बढ़ती है। अभी ये इंपॉर्टेंट है कि ये सारे डॉक्यूमेंट एक बार कलेक्ट करने के बाद क्या करना है, तो ये सारे डॉक्यूमेंट को जो है आपको german language में ट्रांसलेशन करवाना पड़ता है और उसको लीगलाइजेशन करवाना पड़ता है। तो ये चीज़ हम कैसे करें? ट्रांसलेशन के लिए भी जो है आपको यहाँ के जो सर्टिफाइड ट्रांसलेटर होते हैं, यहाँ की ट्रांसलेशन ऑफिस होती है गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड, वहाँ पे आप ट्रांसलेशन करवाए, ना ही कोई रैंडम बंदे को पकड़ के चलो फ्री इतने प्राइस में हो रहा है या तो फिर खुद ही कर दिया, ऐसे नहीं कीजिए, ठीक है। एक लीगलाइज ट्रांसलेटर के साथ ये करवाइए, ठीक है, क्योंकि ये चीज़ जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। डोंट आस्क मी कि भाई मुझे ट्रांसलेटर के नंबर दे दो और वो सारी चीज़, ठीक है, क्योंकि मैं ये चीज़ ऐसे क्लासीफाइड होती है, ऐसे मैं शेयर नहीं कर सकता। आप अपने आप सर्च करने की ट्राई कीजिए गूगल में, ठीक है। आपको जो जगह पे ausbildung करना है, ठीक है, तो वो सिटी में कि वो जगह के आसपास कौन कौन ट्रांसलेटर है उनका कॉन्टैक्ट कीजिए और इस तरह से करिए। दूसरी चीज़ जो मैंने की वैसे लीगलाइजेशन, अभी लीगलाइजेशन भी जो है वो दो तरीके से होते हैं। पहली चीज़ जो है आपको जैसे मैंने कहा एम्बेसी से करवाना होता है, ठीक है, जर्मन एम्बेसी जो आपके इलाके में होती है वहाँ पे अपॉइंटमेंट ले लीजिए और वहाँ पे जाके आपको लीगलाइजेशन करवाना होता है। Uh, कई एम्प्लॉयर जो होते हैं वो इंडिया या तो फिर पाकिस्तान या फिर अपनी कंट्री जो एशियन कंट्रीज जो है उसके लीगलाइजेशन को इतना वैलिड नहीं मानती, क्योंकि वो सब जानते हैं कि अपने यहाँ पैसे से भी काम हो जाता है, ठीक है, तो उसकी ऑथेंटिसिटी इतनी ज़्यादा नहीं रहती। एडवाइजेबल यही रहता है कि आप जो है वो यहाँ पे गवर्नमेंट अपॉइंटेड जो लीगलाइजर है, ठीक है, उसके थ्रू ये चीज़ करवाए, ठीक है। वहाँ पे आपको अपने ओरिजिनल्स देने पड़ते हैं और फिर उसके हिसाब से वो लोग आपको लीगलाइजेशन करके दे देते हैं। एक बार आपके डॉक्यूमेंट ट्रांसलेशन और लीगलाइजेशन हो गए तो फिर उसको रिकॉग्नाइज करवाना पड़ता है कि आपकी जो ट्वेल्थ का जो स्टडी जो है, ठीक है, वो यहाँ की ट्वेल्थ के साथ जो है वो कितना रिकॉग्नाइज रहता है, ठीक है। और फिर वो प्रोसेस होने के बाद जो है आपको अप्लाई करना होता है डिफरेंट ausbildung के लिए। ये जो है वो पूरी डॉक्यूमेंटेशन की प्रोसेस है, ठीक है। काफ़ी सारी चीज़ जो है जैसे मैंने कहा मैं यहाँ पे शेयर नहीं कर सकता क्योंकि Germany के अंदर डेटा प्रोटेक्शन का लॉ है, ठीक है। तो काफ़ी सारी गवर्नमेंट की चीज़ें जो है वो ऐसे ही पब्लिकली शेयर करना अलाउड नहीं है, ठीक है। जितनी चीज़ मैं शेयर कर सकता था मैंने आपसे शेयर की, ठीक है। आपको बस यही फॉलो करना है और ऐसे ही अपना डॉक्यूमेंटेशन बनाना है। अपनी ब्रांच के हिसाब से अपना मोटिवेशन लेटर बनाइए और सीवी बनाइए और अपनी सर्टिफिकेट्स लगाइए, ठीक है। और फिर अप्लाई कीजिए, ausbildung मिलने का चांस जो है आपका काफ़ी बढ़ जाएगा। I hope मैंने आपको एक्सप्लेन किए कर दिया है पूरा डॉक्यूमेंटेशन प्रोसेस। अगर आपको मोर डाउट्स है तो आप मेरा ज़रूर कॉन्टैक्ट कीजिए, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। Till then have a nice day.